एक बार एक महात्माजी अपनाग जंगल में आश्रम बना कर रहते थे एक दिन कहीं से एक बिल्ली का बच्चा रास्ता भटक कर आश्रम में आ गया महात्माजी ने उस भूखे प्यासे बिल्ली के बच्चे को दूद रोटी खिलाया वो बच्चा वही आश्रम में रहकर पलने लगा लेकिन उसके आने के बाद महात्मा जी को एक समस्या उत्पन हो गई कि जब वे सायम ध्यान में बैठते तो वो बच्चा कभी उनकी गोद में चड़ जाता कभी कंधे या सिर पर बैठ जाता तो महात्मा जी ने अपने एक शिष्य को बुला कर कहा देखो मैं जब सायम ध्यान पर बैठ हूँ उससे पूर्व तुम इस बच्चे को दूर एक पेर से बोधाया करो अब तो यह नियम हो गया महात्माजी के ध्यान पर बैठने से पूर्व वो बिल्ली का बच्चा पेर से बौधा जाने लगा एक दिन महात्माजी की मृत्यू हो गई तो उनका एक प्रिय काबिल शिश्य उनकी गद्धी पर बैठा वो भी जब ध्यान पर बैठता तो उससे, पूर्व बिल्ली का बच्चा पेर पर बौधा जाता फिर एक दिन तो अनर्थ हो गया, बहुत बड़ी समस्या खड़ी हुई कि बिल्ली ही खत्म हो गई सारे शिश्यों की मीटिंग हुई, सब ने विचार विमर्ष किया कि बड़े महात्माजी जब तक बिल्ली पेर से न बौधी जाए, तब तक ध्यान पर नहीं बैठते थे अता, पास के गौवों से कहीं से भी एक बिल्ली लाए जाए, आखिरकार काफी धैडने के बाद एक बिल्ली मिली, जिसे पेर पर बौधने के बाद महात्माजी ध्यान पर बैठे विश्वास माने, उसके बाद जाने कितनी बिल्ली ओ मर चुकी और न जाने कितने महात्माजी मर चुके। लेकिन आज भी जब तक पेर पर बिल्ली न बौधी जाए, तब तक महात्माजी ध्यान पर नहीं बैटते हैं। कभी उनसे पूछो तो कहते हैं ये तो परंप्रा है, हमारे पुराने सारे गुरुजी करते रहे, वे सब गलत तो नहीं हो सकते, कुछ भी हो जाए हम अपनी परंप्रा नहीं छोड़ सकते, ये तो हुई उन महात्माजी और उनके शिश्यों की बात, पर कही न कही हम सबने भी कि एक नहीं, अनेकों ऐसी बिल्लियों पाल रखी है, कभी गौर किया है इन बिल्लियों पर, सैकडों वर्षों से हम सब ऐसे ही और कुछ अंजाने तथा कुछ चंद स्वार्थी तत्वों द्वारा निर्मित परंप्राओं के जाल में जकड़े हुए हैं, जरूरत इस बात अंजाने को ये अंद्विश्वास रूपी बिल्ली तो नहीं पाल रहे, ऐसी ही और कहानिया सुनने के लिए लाइक, शेर, सब्सक्राइब करें